हेलो फ्रेंड्स, आज मैं लेकर आई हूँ आपके लिए Paneer की recipe, how to make paneer at home. आज हमने दो लीटर का Paneer बनाया, आपने देखा होगा कितना सारा बन चुका है और ये Paneer बिल्कुल सॉफ्ट बन चुका है। आप यहाँ पे देख सकते हैं इसकी सॉफ्टनेस। सॉफ्टनेस के साथ साथ ये क्रीमी भी बनता है। दो लीटर में हमने आज बनाया है 432 ग्राम Paneer, क्योंकि मैं इस Paneer का मेजरमेंट भी करके दिखाने वाली हूँ इस रेसिपी के एंड में। तो घर पे इतना सॉफ्ट, स्पंजी और क्रीमी Paneer बनता कैसे है, बहुत सारे टिप्स होते हैं जो आगे मैं वीडियो में आपको बताने वाली हूँ। इन टिप्स को फॉलो करेंगे तो इस तरीके से Paneer आप भी घर पे बना सकते हैं और इसे एक बार बनाने के बाद आप कभी मार्केट का Paneer खरीदेंगे नहीं, इस बात की तो मैं गारंटी देती हूँ। तो इस रेसिपी को एंड तक ज़रूर देखें और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबाएं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं Vaishali और स्वागत है आपका Cook with Vaishali में। और अगर आपको मेरी Recipes पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी।
और Paneer बनाने के लिए हमें चाहिए दो लीटर दूध। यहाँ पे मैंने फुल क्रीम वाला दूध यूज़ किया है, दो लीटर। बड़ी वाली कढ़ाई में मैंने इसे गर्म करने रख दिया है। ओकेजनली स्टर करती रहूँगी इसको जब तक कि बॉयल नहीं आ जाता। अब हम बनाएंगे एक मिश्रण। अब इसे फाड़ने के लिए मैं यूज़ करूँगी साइट्रिक एसिड यानी कि नींबू के फूल। आधा चम्मच नींबू के फूल मैं एक छोटी सी कटोरी में ले रही हूँ। उसमें मैं ऐड कर दूँगी थोड़ा सा पानी। इसे मेल्ट करना होता है तभी हम ये मिश्रण यूज़ कर सकते हैं। आप चाहे तो यहाँ पे तीन से साढ़े तीन नींबू का यूज़ भी कर सकते हैं। तीन चार नींबू का रस निकाल के रखें, उसमें थोड़ा सा गुनगुना पानी डालें और उसके साथ भी दूध को फाड़ सकते हैं। लेकिन हम नींबू का यूज़ करके पहले Paneer बना चुके हैं, उसकी रेसिपी भी हमारे चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है, तो आप उसे देख सकते हैं। लेकिन आज हम साइट्रिक एसिड के साथ ये Paneer बनाने वाले हैं। अब मैं कंटिन्यूसली स्टर करती रहूँगी क्योंकि ये दूध गर्म हो चुका है। इसे बॉईल आने तक मैं ऐसे ही कंटिन्यूसली स्टर करते रहूँगी ताकि इसके ऊपर कोई मलाई जमा ना हो। मलाई जमा हो जाती है तो भी Paneer हमारा अच्छा बनता नहीं। अब यहाँ पे दूध में बॉईल आ चुका है। अब हम धीरे धीरे करके साइट्रिक एसिड का जो मिश्रण है उसे मैं डाल रही हूँ। यहाँ पे बिल्कुल बूंद बूंद के हिसाब से डालना होता है क्योंकि आधा चम्मच का हमने मिश्रण बनाया है, लेकिन कभी-कभी आधा चम्मच का साइट्रिक एसिड का मिश्रण लगता भी नहीं, कम भी लग सकता है, तो इसीलिए मैंने आधा ही मिश्रण इसमें डाल दिया है। अब ये देखिए फटने की प्रोसेस शुरू हो चुकी है दूध की, लेकिन इसमें बचा हुआ मिश्रण भी डालना पड़ेगा। तो आधा चम्मच साइट्रिक एसिड के फूल का हमने दो चम्मच पानी डाल के जो मिश्रण बनाया था वो पूरा मिश्रण अब हमने इसमें डाल दिया है। मिश्रण डालते वक्त दूध को कंटिन्यूसली स्टर करते रहें और एक ही डायरेक्शन में स्टर करते रहें। लेकिन स्टर करते समय ज़्यादा ज़ोर ज़ोर से भी बिल्कुल नहीं करना है, धीरे धीरे स्टर करना होता है। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि Paneer हमारा पूरी तरीके से सेपरेट हो चुका है और पानी पूरी तरीके से अलग हो चुका है। तो अब हम इसको छानने वाले हैं। इसको छानते समय एक बात का और ख़ास ख्याल रखना ज़रूरी है कि इसे हम वाइट कलर का मसलिन क्लॉथ यूज़ करेंगे। इस तरीके से पतला वाला क्लॉथ चाहिए होता है। एक छन्नी के ऊपर मैंने क्लॉथ को डाल दिया है, नीचे बड़ा सा पतीला रख दिया है। अब इसमें हम आसानी से छान सकते हैं Paneer को। कपड़े को मैंने पानी से गीला करके लिया था, आपने खुद देखा होगा। वाइट कलर का कपड़ा ले, कलर का लेंगे तो उसका कलर निकल सकता है, Paneer को लग सकता है। अब गर्मा गर्म Paneer को बांध के रखना ज़रूरी है। इसको मैं एक बार फिर से डुबो रही हूँ उसी मिश्रण में। अब इसके ऊपर बिल्कुल भी ठंडा पानी नहीं डालना है। ये एक तरीके की टिप ही समझिए कि इसके ऊपर ठंडा पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। इसी तरीके से इस Paneer को हम पैक करके रखने वाले हैं। लगभग दो से तीन घंटे का समय आराम से लग जाता है Paneer बनने के लिए। तो अब इस रुमाल की हम अच्छे से गांठ लगा देंगे। इसको हमने पैक कर दिया है और इसके ऊपर वज़न रखना भी ज़रूरी है क्योंकि इसमें पानी है, वो पूरा पानी निकलना चाहिए। अब नीचे का पतीला मैं निकाल रही हूँ। नीचे मैंने एक कुकर ले लिया है, उसके ऊपर छन्नी को मैंने रख दिया है। इस तरीके से मैंने Paneer को बांध दिया है। उसके ऊपर एक प्लेट ज़रूर रखनी है। उसके ऊपर पाँच किलो का वज़न ज़रूरी है रखना। वज़न ज़्यादा रखेंगे तो Paneer भी बहुत बढ़िया बनता है। दो घंटे के बाद अब हम निकाल रहे हैं ताकि हम चेक कर सके Paneer हमारा बन चुका है या नहीं। अब दो घंटे के बाद तो Paneer बहुत ही बढ़िया से सेट हो चुका है, आप देख सकते हैं यहाँ पे। अब मैं धीरे धीरे इसको खोलूँगी, लेकिन आपको यकीन नहीं होगा ये अभी भी थोड़ा थोड़ा गर्म ही है, ये पूरी तरीके से ठंडा नहीं हुआ है। अभी भी ये ल्यूकवार्म है, हाथों को उसका जो गर्माहट है वो महसूस हो रही है। लेकिन ये प्रोसीजर जो है, यहाँ तक की जो प्रोसीजर है ये फिफ्टी परसेंट ही पूरी हुई है। इसके बाद अभी हमें फिफ्टी परसेंट प्रोसीजर और बनानी बाकी है, तब ये Paneer सॉफ्ट बनेगा, स्पंजी बनेगा। आप देख सकते हैं कितना सारा Paneer बनकर रेडी हो चुका है, कितना मोटा भी बन चुका है और देखते ही ये सॉफ्टनेस इसकी आप देख सकते हैं और कपड़े में बिल्कुल भी नहीं चिपकता है। गर्मा गर्म Paneer को बांध के रखेंगे, पानी नहीं डालेंगे तो सॉफ्ट Paneer बनता है, क्रमली नहीं बनता है। अब इस Paneer के हम पहले बड़े-बड़े पीसेस करेंगे।
और काटते समय आप खुद देख सकते हैं चाकू में बिल्कुल भी Paneer नहीं चिपक रहा है। ये बहुत ही बढ़िया से सेट हो चुका है। इस तरीके से मैंने बड़े-बड़े छः पीसेस में Paneer को पहले कट कर लिया है। अब अगर आपको इमरजेंसी हो, आपको तुरंत कुछ सब्ज़ी बनानी हो तो आप इस Paneer की भी बना सकते हैं, लेकिन आगे का 50% प्रोसीजर अगर कंप्लीट करेंगे तो उसके फ़ायदे क्या-क्या हैं वो भी मैं आगे आपको दिखाने वाली हूँ। अब मैंने इस Paneer को डाल दिया है रूम टेम्परेचर वाले पानी में। रूम टेम्परेचर वाले पानी में अगर इसको डालेंगे तो अभी ये गर्म है थोड़ा सा, ये पूरी तरीके से ठंडा हो जाएगा। ठंडा हो जाएगा, पानी को एब्सॉर्ब भी करेगा। इसी के कारण Paneer जो हमारा है बहुत ही सॉफ्ट भी बनेगा। अब हम दो घंटे के बाद ही इस Paneer को पानी से निकाल लेंगे। इसको अब मैं ढक कर रखूँगी। अब दो घंटे हो चुके हैं, आपको Paneer काट के भी दिखाना है तो अब दो घंटे के बाद हम पानी से Paneer को निकाल लेंगे। आप देख सकते हैं Paneer की थिकनेस भी थोड़ी सी ज़्यादा दिख रही है और यहाँ पे Paneer की सॉफ्टनेस, उसकी स्पंजीनेस भी आप देख सकते हैं। कितना बढ़िया Paneer दिख रहा है। ऐसे ही देखते ही खाने का मन करता है। इतना बढ़िया Paneer हमारा बन चुका है। Paneer को मैं आपको एक बार दिखा देती हूँ। दो लीटर में हमारा इतना सारा Paneer बन चुका है। अब हम इसको काटेंगे। छोटे छोटे पीसेस कर कर अगर डिब्बे में भर के रखेंगे फ्रिज में तो जब भी आपको Paneer यूज़ करना होता है आप फटाफट कुछ पीसेस यूज़ कर सकते हैं इसमें से निकाल कर। और इसकी सॉफ्टनेस अब आप देख सकते हैं कितना बढ़िया बन चुका है। ये Paneer आप ऑयल में डालो, ग्रेवी में डालो, ये टूटेगा नहीं, क्रम्बली नहीं बनेगा, फटेगा नहीं, ऐसा ही सॉफ्ट रहेगा। और Paneer की बहुत सारी टिक्का की Recipes, Paneer की सब्जियों की Recipes मैंने ऑलरेडी अपलोड की है। मेरे Paneer प्लेलिस्ट में आप उन्हें देख सकते हैं या फिर डेयरी आइटम प्लेलिस्ट में भी आप चेक कर सकते हैं, सारी Recipes आपको वहाँ पे मिल जाएगी। इसकी सॉफ्टनेस को देखते ही कोई भी इसे तुरंत बनाना चाहेगा। फ्रेंड्स, इतना सारा Paneer हमारा बन चुका है, इसे मैं मेजर करके भी आपको दिखाने वाली हूँ। लेकिन उसके पहले एक बात ज़रूर बताऊंगी, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। यहाँ पे मशीन को हमने रख दिया, मशीन के ऊपर एक डिब्बा भी रख दिया है, आप देख सकते हैं ज़ीरो यहाँ पे। अब मैं इसमें Paneer डालूंगी और आप खुद मेजरमेंट इसका देख सकते हैं। इतना सारा Paneer तो हमारा रेगुलर में बनता नहीं, एक लीटर में ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ सौ या पौने दो सौ ग्राम Paneer बनता है, लेकिन इस तरीके से बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा Paneer बनेगा। तो इस रेसिपी को ट्राई करें, अगर रेसिपी पसंद आए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे की कोई भी रेसिपी मिस ना हो। सभी सब्सक्राइबर का दिल से धन्यवाद, इसी तरीके से सपोर्ट बनाए रखें और इस रेसिपी को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर ज़रूर करें, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। अगली बार फिर से मिलूंगी एक बढ़िया से नए रेसिपी के साथ। Till then bye.